Welcome to zero Se Genius Tak. आप किसी भी प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी करते हैं तो ये वीडियो Quiz test आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाले हैं, क्योंकि इस वीडियो Quiz test में आपसे पूछे जाएंगे gk gs के 50 इंपॉर्टेंट सेलेक्टेड सवालों को। इसलिए आप इस वीडियो Quiz test को ध्यान से खेलिएगा, जिससे आपका एक छोटा सा test भी हो जाएगा और नॉलेज भी बढ़ेगा। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला सवाल है, दक्षिण भारत की सबसे लंबी नदी कौन सी है? आपको जवाब सोचने के लिए मिलेंगे 5 सेकंड का समय, जो शुरू होते हैं अब। दक्षिण भारत की सबसे लंबी नदी कौन सी है? answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, गोदावरी नदी। क्वेश्चन नंबर 2, गोदावरी नदी का उद्गम स्थल किस राज्य में है? गोदावरी नदी का उद्गम स्थल किस राज्य में है? नासिक जिले में है और ये महाराष्ट्र में पड़ता है। तो answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, महाराष्ट्र के नासिक जिले में स्थित है गोदावरी नदी का उद्गम स्थल। सेम सवाल आया था रेलवे exam में। क्वेश्चन नंबर 3, पेडोलॉजी में किसका अध्ययन किया जाता है? ये भी सवाल आया था। पेडोलॉजी में किसका अध्ययन किया जाता है? सही answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, मिट्टी की। क्वेश्चन नंबर 4, निम्न में से किस नदी का उद्गम मध्य प्रदेश से होता है? निम्न में से किस नदी का उद्गम स्थल मध्य प्रदेश में है? answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ताप्ती नदी। क्वेश्चन नंबर 5, घोंघा का संबंध किस संघ से है? ये सवाल हाल ही के exam में आया था। घोंघा का संबंध किस संघ से है? सही answer हो जाएगा option number D, Mollusca. Question number 6, Hiuen Tsang किसके शासनकाल में भारत आया था? वेन संग किसके शासनकाल में भारत आया था? answer है option number C, Harshavardhan. Harshavardhan के शासनकाल में। क्वेश्चन नंबर 7, विश्व का सबसे बड़ा जलप्रपात कौन सा है? विश्व का सबसे बड़ा जलप्रपात कौन सा है? answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, एंजिल जलप्रपात। क्वेश्चन नंबर 8, किस युद्ध में अहमद शाह अब्दाली ने मराठों को हराया था?
ये भी सवाल आया था, किस युद्ध में अहमद शाह अब्दाली ने मराठों को हराया था? answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, पानीपत का तीसरा युद्ध में। पानीपत का तीसरा युद्ध में अहमद शाह अब्दाली ने मराठों को हराया था। सवाल ये भी आता है, पानीपत का तीसरा युद्ध कब हुआ था? तो answer तो आपको पता है, 1761 ईस्वी में। क्वेश्चन नंबर नाइन, किस इकाई का प्रयोग प्रकाश की तीव्रता मापने के लिए किया जाता है? ये भी सवाल रेलवे exam में आया था। ओके, answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, कैंडेला का इस्तेमाल किया जाता है। क्वेश्चन नंबर टेन, सरस्वती सम्मान पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? सरस्वती सम्मान पुरस्कार किस क्षेत्र में अच्छा करने के लिए दिया जाता है? answer है ऑप्शन नंबर बी, साहित्य के क्षेत्र में दिया जाता है। और आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं करे हैं तो आप अपने फोन के इंटरफेस के सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबाकर नोटिफिकेशन को ऑल कर दीजिए, क्योंकि ये चैनल आपके सिलेबस पे वर्क करता है। धन्यवाद। कुल कितने वेदांग हैं? कुल कितने वेदांग हैं? बीपीएससी exam में ये सवाल आया था, कुल कितने वेदांग हैं? answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, छह। क्वेश्चन नंबर बारह, नीति आयोग किस वर्ष अस्तित्व में आया? योजना आयोग को चेंज करके नीति आयोग बनाया गया। सवाल क्या है, नीति आयोग किस वर्ष अस्तित्व में आया? answer है ऑप्शन नंबर सी, 2015 ईस्वी में। क्वेश्चन नंबर तेरह, निम्न में से किसे गोल्डन गर्ल कहा जाता है? ये सवाल इस साल केबीसी में आया था। निम्न में से किसे गोल्डन गर्ल कहा जाता है? answer होगा option number D, PT Usha को। क्वेश्चन नंबर चौदह, इन्हें उड़न परी के नाम से भी जाना जाता है। किश्तवाड़ नेशनल पार्क कहाँ स्थित है? नेशनल पार्क से भी अभी जो exam हुए थे उनमें कम से कम एक सवाल आया है। किश्तवाड़ नेशनल पार्क कहाँ स्थित है? answer हो जाएगा option number B, Jammu Kashmir. Question number पंद्रह, निम्न में से कौन विटामिन सी का सबसे अच्छा स्रोत है?
निम्न में से कौन विटामिन सी का सबसे अच्छा स्रोत है? answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी आंवला। क्वेश्चन नंबर सोलह, डेबिट कार्ड पर कितने अंक होते हैं? डेबिट आपके पास तो होगा, डेबिट कार्ड पर कितने अंक होते हैं? answer होगा ऑप्शन नंबर बी सोलह सोलह अंक होते हैं, सोलह डिजिट होते हैं डेबिट कार्ड पर। ओके, क्वेश्चन नंबर सत्रह, नागरिकता अधिनियम कब पारित किया गया? ये इंपॉर्टेंट सवाल है, नागरिकता अधिनियम कब पारित किया गया? answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी 1955 ईस्वी में। क्वेश्चन नंबर अठारह, जल में बांध का उपयोग किसके लिए किया जाता है? जल में जो बांध डैम बनाया जाता है वे किस लिए बनाया जाता है? answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए कृषि के सिंचाई के लिए। तो answer होगा ऑप्शन नंबर ए कृषि के लिए। क्वेश्चन नंबर उन्नीस, विश्व विरासत दिवस कब मनाया जाता है? ये सवाल भी एनटीपीसी exam में आया था। विश्व विरासत दिवस कब मनाया जाता है? answer है ऑप्शन नंबर ए अठारह अप्रैल को विश्व विरासत दिवस मनाया जाता है। क्वेश्चन नंबर बीस, हाल ही में अटल सुरंग भारत के किस राज्य में स्थित है? सवाल यही है कि अटल सुरंग राजमार्ग भारत के किस राज्य में स्थित है? answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हिमाचल प्रदेश में स्थित है। आगे सवाल है, प्रत्येक घर तक पेयजल कनेक्शन पहुंचाने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा है? प्रत्येक घर तक पेयजल कनेक्शन पहुंचाने वाला भारत का पहला राज्य कौन है? answer होगा ऑप्शन नंबर बी गोवा। आगे सवाल है, भारत में कहीं भी किसी भी मामले को स्थानांतरित करने का अधिकार किसे प्राप्त है? बहुत अच्छे सवाल हैं। भारत में कहीं भी किसी भी मामले को स्थानांतरित करने का अधिकार किसे प्राप्त है? answer होगा option number A supreme court को। आगे सवाल है, भारत में सबसे बड़ा तारामंडल कौन सा है, कहाँ है? भारत में सबसे बड़ा तारामंडल कौन सा है, कहाँ है? answer होगा ऑप्शन नंबर ए बिरला तारामंडल, जो कि कोलकाता में स्थित है। क्वेश्चन नंबर चौबीस, विश्व का सबसे बड़ा नदी द्वीप के रूप में किसे दर्शाया जाता है?
विश्व का सबसे बड़ा नदी द्वीप के रूप में किसे दर्शाया जाता रहा है? तो answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, माजुली द्वीप को, माजुली द्वीप को। ओके, क्वेश्चन नंबर 25, भारतीय संविधान के अनुसार संघ के मंत्री किसकी इच्छा पर पद धारण करते हैं? भारतीय संविधान के अनुसार संघ के मंत्री किसकी इच्छा पर पद धारण करते हैं? answer होगा ऑप्शन नंबर डी, भारत के राष्ट्रपति के इच्छा पर। आगे सवाल है, स्थानीय स्वशासन का जनक किसे कहा जाता है? ये भी सवाल आया था, स्थानीय स्वशासन का जनक किसे कहा जाता है? answer है option number C, Lord Ripon को कहा जाता है। और स्थानीय स्वशासन कब लागू हुआ था? अठारह सौ बेरासी ईस्वी में। क्वेश्चन नंबर 27, उत्तरी ध्रुव पर पहुंचने वाला पहला व्यक्ति कौन था? उत्तरी ध्रुव पर पहुंचने वाला पहला व्यक्ति कौन था? answer हो जाएगा option number D, Robert Peary. Question number 28, अचानक होने वाली घटना के लिए एक शब्द है। अचानक होने वाली घटना के लिए एक शब्द है। answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, आकस्मिक। क्वेश्चन नंबर 29, अपना मतलब निकालने वालों के लिए एक शब्द है। अपना मतलब निकालने वालों के लिए एक शब्द है, बहुत परिचित हैं आप लोग। answer होगा ऑप्शन नंबर सी, स्वार्थी। क्वेश्चन नंबर 30, टीपू सुल्तान को किसने मारा था? सही answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, अंग्रेजों ने। कब? तो 1799 ईस्वी में। आगे सवाल है, भारत में राष्ट्रीय आपात लागू करने का अधिकार किसे प्राप्त है? भारत में तीन तरह के आपात लगाया जाता है और इसे लगाने का अधिकार राष्ट्रपति को प्राप्त है। तो answer होगा ऑप्शन नंबर सी, राष्ट्रपति। क्वेश्चन नंबर 32, क्षेत्रफल के दृष्टिकोण से सबसे बड़ा देश कौन सा है? क्षेत्रफल के दृष्टिकोण से सबसे बड़ा देश कौन है? answer होगा ऑप्शन नंबर ए, रूस। आगे सवाल है, रॉक गार्डन कहाँ पर स्थित है? रॉक गार्डन कहाँ पर स्थित है? रॉक गार्डन कहाँ पर स्थित है? answer होगा ऑप्शन नंबर डी, चंडीगढ़। आगे प्रश्न है, विश्व व्यापार संगठन के मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? विश्व व्यापार संगठन के मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, जेनेवा। आगे सवाल है, हवाई जहाज किस मंडल में उड़ते हैं? हवाई जहाज किस मंडल में उड़ते हैं? हवाई जहाज किस मंडल में उड़ते हैं? answer होगा ऑप्शन नंबर सी, समताप मंडल। आगे सवाल है, कौन सी गैस हवा को प्रदूषित नहीं करती है? कौन सी गैस हवा को प्रदूषित नहीं करती है? answer है option number D, nitrogen oxide. Nitrogen oxide. आगे सवाल है, रेडियो कार्बन डेटिंग से किसकी आयु का पता लगाया जाता है? रेडियो कार्बन डेटिंग से किसकी आयु का पता लगाया जाता है? answer है ऑप्शन नंबर सी, जीवाश्म की। आगे सवाल है, डिप्थीरिया रोग शरीर के किस अंग को प्रभावित करता है? डिप्थीरिया रोग शरीर के किस अंग को प्रभावित करता है? answer है ऑप्शन नंबर सी, गला। आगे सवाल है, भारत के 22 राजकीय भाषा को किस अनुसूची में रखा गया है? ये सवाल भी हाल ही के exam में आया था। सही answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, आठवीं अनुसूची में रखा गया है। क्वेश्चन नंबर 40, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय का मुख्यालय कहाँ है? अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय का मुख्यालय कहाँ है? answer हो जाएगा option number C, Hague, Netherland में। आगे सवाल है, भारतीय मौसम विज्ञान संस्थान कहाँ पर स्थित है? भारतीय मौसम विज्ञान संस्थान कहाँ पर स्थित है? answer है ऑप्शन नंबर ए, नई दिल्ली। आगे सवाल है, विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस हर वर्ष कब मनाया जाता है? विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस हर वर्ष कब मनाया जाता है? answer है ऑप्शन नंबर ए, 15 मार्च को। आगे सवाल है, इनमें से कौन सा शब्द हाल ही में बांग्लादेश का राष्ट्रीय नारा बना है? इनमें से कौन सा शब्द हाल ही में बांग्लादेश का राष्ट्रीय नारा बना है? answer है ऑप्शन नंबर बी, जय बांग्ला, जय बांग्ला। क्वेश्चन नंबर 44, हवाई जहाज के ब्लैक बॉक्स का रंग कैसा होता है?
हवाई जहाज के ब्लैक बॉक्स का रंग कैसा होता है? answer है ऑरेंज कलर, कलर का होता है, ऑरेंज कलर का होता है। answer होगा ऑप्शन नंबर ए नारंगी। आगे सवाल है, पंच शब्द का प्रयोग किस खेल में किया जाता है? ये भी सवाल आया था। पंच शब्द का प्रयोग किस खेल में किया जाता है? answer है ऑप्शन नंबर बी मुक्केबाजी। आगे सवाल है, साइना नेहवाल का संबंध किस खेल से है? साइना नेहवाल का संबंध किस खेल से है? answer है option number C badminton. Question आगे है, इंसुलिन का स्रोत क्या है? ये भी सवाल आया था। इंसुलिन का स्रोत क्या है? answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए अग्नाशय ग्रंथि। आगे सवाल है, ईयर का पूर्ण रूप क्या है? ये भी सवाल आया था। ईयर का फुल फॉर्म क्या है? ऑल इंडिया क्या होगा जी? All India radio. Right answer है ऑप्शन नंबर ए। आगे सवाल है, दुधवा नेशनल पार्क कहाँ स्थित है? दुधवा नेशनल पार्क कहाँ स्थित है? answer है ऑप्शन नंबर ए उत्तर प्रदेश में। आगे सवाल है, नींबू और संतरे में कौन सा विटामिन पाया जाता है? नींबू और संतरे में कौन सा विटामिन पाया जाता है? answer है option number C vitamin C. आपके लिए एक सवाल है, हीराकुंड बांध किस राज्य में स्थित है? सिंपली आपको कमेंट बॉक्स में लिखना है क्यू फॉर यू और इसके राइट answer. वीडियो अच्छा लगा तो आप शेयर जरूर कर दीजिए कर दीजिए। धन्यवाद। और आपने पिछले वीडियो जो हुआ था 50 क्वेश्चंस के जो क्लास हुए थे नहीं देखे थे तो आप यहाँ क्लिक करके देख सकते हैं। तो मिलता हूँ फिर अगले वीडियो में, अपना ध्यान रखिए। जय हिंद, जय भारत।